सुशान सिंग राजपूत की आत्महत्या के मामले में रिया चक्रोबर्ती से पुलिस को एक एहम सुराग मिला है आपको बता दें कि सुशान सिंग ने रिया चक्रोबर्ती से कहा था कि वो यश्राज फिल्म्स की कॉंट्रेक्ट को खतम कर दे रिया ने बताया कि उन्हें ये बात गलत लगी तो उन्होंने सुशान सिंग के इस बात को नहीं माना और सुशान सिंग राजपूत ने खुद यश्राज के साथ अपने सारे कॉंट्रेक्ट्स को खतम कर दिया था इसी बिना पर पुलिस ने यश्राज फिल्म से सुशान्त के साथ हुए उनके कॉंट्रेक्ट को मांगा है आखिर क्या था उन कॉंट्रेक्ट्स में जिसे सुशान सिंग ने खुद खतम कर दिया था जी हाँ हम आपको बताते हैं इसकी पूरी वज़ा क्या थी सुशान सिंग राजपूत ने यश्राज बैनर के साथ दो फिल्मों में काम किया था इनमें 2013 में मनी शर्मा की डिरेक्शन में बनी चुद देशी रोमांस और 2015 में दिपाकर बैनर जी के डिरेक्शन में बनी डेटेक्टिव बोमकेश बक्षी थी दोनों ही फिल्म में सुशान के अभिने की काफी सरहा गया था यश्राज बैनर के साथ सुशान की तीसरी फिल्म पानी हो सकती थी जिसका निर्देशन शेकर कपूर कर रहे थे सुशान इस फिल्म को लेकर काफी ज़्यादा एकसाइटिड भी थे हाला कि यश्राज फिल्म ने इस फिल्म को रोकने का फैसला किया इस बात का खुला सा खुद शेकर कपूर ने किया था जी हाँ आपको बता दे कि सुशान सिंग पानी फिल्म को लेकर काफी एकसाइटिड थे लेकिन जब यश्राज ने ये फिल्म को रोकने का फैसला किया तो इसी बात को लेकर शायद शिशान सिंग राज़कूत की यश़् फिल्म से नहीं बनी और उन्होंने उनके साथ सारे कॉंट्रेक्ट्स को खतम किया होगा आपको क्या लगता है कि क्या वज़ा रही होगी इन सब के पीछे हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी ही लेटेस्ट इंफोर्मेशन आप मिस ना करें